ओम नमः शिवाय। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर kmsinha और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आइए समझते हैं कल 16 दिसंबर 2023 कैसा बीतेगा mesh se lekar meen लग्न वाले जातकों के लिए। और सबसे पहले पंचांग की बात करते हैं। देखिए, कल शनिवार का दिन रहने वाला है और मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि रहेगी जो कि रात्रि 8 बजे तक होनी है। उसके बाद पंचमी तिथि का प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा जो रहेंगे श्रवण नक्षत्र में रहेंगे चार बजकर सैंतीस मिनट प्रातः काल तक, उसके बाद धनिष्ठा नक्षत्र में चले जाएंगे। आपको याद हो गया होगा श्रवण नक्षत्र का जो स्वामी बनता है चंद्रमा और धनिष्ठा के स्वामी मंगल बनते हैं। व्यघात योग जो है तीन बजकर सैंतालीस मिनट प्रातः काल तक रहेगा, उसके बाद हर्षण योग का निर्माण होगा। वाणिज्य करण नौ बजकर सोलह मिनट प्रातः काल तक रहेगा, उसके बाद विष्टि या भद्रा रात्रि 8 बजे तक रहेगा। तो चंद्रमा का जो कल पूरा गोचर होने वाला है मकर राशि में ही गोचर करेंगे। तो आइए प्रत्येक लग्न पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है आइए समझते हैं। प्रारंभ करते हैं मेष लग्न से। देखिए, कल का दिन सामान्य से अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, पारिवारिक जीवन में खुशहाली बनी रहेगी, खर्च की अधिकता रहेगी, परंतु आर्थिक क्षेत्र में कहा जाए तो लाभ आपको मिलने वाला है। कार्य व्यवसाय में उन्नति के योग भी बन रहे हैं। इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़े हुए लोगों को सफलता जरूर मिलेगी। जीवन साथी के साथ जो रिश्ते होंगे वो मधुर होंगे और प्रेम संबंध में कहा जाए तो विश्वास बढ़ता हुआ दिखाई देगा। 82% तक का दिन आपके लिए अच्छा है। कल का शुभ अंक 3 और शुभ रंग भूरा बन रहा है। अब क्या उपाय करना चाहिए इसको भी नोट कर लीजिए। आपको कल घर के मंदिर में घी का दीपक जलाना चाहिए। वृषभ लगन की बात करते हैं। देखिए, कल के दिन आप ऊर्जावान महसूस करेंगे और कार्य व्यवसाय में अधिकारियों का सहयोग भी मिलेगा। परिवार के साथ लंबी दूरी की यात्रा पर भी जा सकते हैं, लेकिन जिनको माइग्रेन की समस्या है उनकी समस्याएं थोड़ी बढ़ सकती है और किसी बात को लेकर मानसिक तनाव भी हो सकता है।
वाद विवाद जो रहेंगे वो हालांकि खत्म होंगे, परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा, प्रेम संबंध में मनमुटाव भी खत्म हो जाएगा और शिक्षा के क्षेत्र में रुचि बढ़ेगी। सतहत्तर प्रतिशत तक का समय जो है कल अच्छा दिखाई दे रहा है। कल का शुभ अंक दो, शुभ रंग ग्रे बन रहा है। उपाय के लिए हनुमान चालीसा का पाठ आपको करना चाहिए। मिथुन लग्न की बात करते हैं। देखिए, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कल का समय आपके लिए उत्तम है। परिवार में किसी महत्वपूर्ण बात को लेकर चर्चा भी हो सकती है। भाई बहनों के सहयोग से उच्च सफलता भी आप प्राप्त कर सकते हैं। कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में महत्वपूर्ण निर्णय भी आप ले सकते हैं कल के दिन। और कहीं लंबी दूरी की दूरी की योजना बनाना चाहते हैं घूमने के लिए तो वो भी अच्छा है। जो विद्यार्थी जातक विदेश जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं वो कल एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। जीवन साथी से तालमेल जो रहेगा वो अच्छा रहेगा, प्रेम संबंध सुखद रहेगा। पचहत्तर प्रतिशत तक का दिन अच्छा है। शुभ अंक सात, शुभ रंग मैरून बन रहा है। उपाय के लिए दुर्गा सप्तशती का पाठ कल के दिन आपको करना चाहिए। कर्क लगन की बात करते हैं। देखिए, कल के दिन स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। परिवार में किसी मांगलिक कार्यक्रमों का आयोजन भी होगा और कार्य व्यवसाय को लेकर थोड़ा मन जो रहेगा वो परेशान रहेगा। पैसों के ट्रांजैक्शन में सतर्कता आपको ज़रूर बरतनी चाहिए कल के दिन और जीवन साथी के साथ भविष्य की योजना भी कल आप बना सकते हैं। लंबे समय से किए गए विनिवेश, मतलब जो आपका जो निवेश किया गया है उससे आपको लाभ मिलेगा और विद्यार्थी जातकों को कल ज़्यादा रुचियां जो मिलने वाली हैं वो रचनात्मक कार्यों में उनको ज़्यादा खुशी मिलेगी। बहत्तर प्रतिशत तक का दिन फिर भी अच्छा रहेगा। शुभ अंक छः और शुभ रंग आसमानी बन रहा है। उपाय के लिए अनाथालय में फल का दान कीजिए, दिन आपका अच्छा बीतेगा। अब हम अगले लग्न की बात करते हैं। सिंह लग्न वाले जातकों का कल का दिन कैसा बीतेगा। देखिए, कल के दिन आपको रुका हुआ धन प्राप्त हो सकता है। परिवार के सदस्यों में मनमुटाव की स्थिति हालांकि बन सकती है। उदर और गले से संबंधित स्वास्थ्य समस्याएं भी कल के दिन आपको परेशान कर सकती है। कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में हालांकि आपको उन्नति मिलेगी। यात्रा करने का अवसर भी कल के दिन प्राप्त होगा। व्यर्थ का खर्च करने से बिल्कुल बचना चाहिए और जीवन साथी के साथ आपके जो रिश्ते होंगे वो मधुर रहेंगे। कुल मिलाकर 79 प्रतिशत तक का दिन आपके लिए अच्छा है। शुभ अंक नौ, शुभ रंग नारंगी बन रहा है। उपाय के लिए गरीबों में वस्त्र अगर आप उपहार स्वरूप भेंट करते हैं दिन अच्छा बीतेगा। कन्या लग्न की बात करते हैं।
देखिए, कल का दिन आपको नई खुशियां मिल सकती है। पारिवारिक जीवन में मनमुटाव हो सकता है। कार्य व्यवसाय को लेकर मन में नई योजना आ सकती है और उसको सीरियसली फॉलो भी करना चाहिए। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कल का दिन उत्तम रहेगा। खर्च पर नियंत्रण आपको रखना पड़ेगा। भाई बहनों के साथ प्रेम संबंध बना रहेगा और जीवन साथी से किसी बात को लेकर वाद विवाद भी हो सकता है। प्रेम संबंध हालांकि सामान्य रहेगा। कुल मिलाकर छिहत्तर प्रतिशत तक का दिन अच्छा है। शुभ अंक एक और शुभ रंग हरा बन रहा है। उपाय के लिए लक्ष्मी नारायण मंदिर में जाइए और खीर का दान करते हैं, दिन अच्छा बीतेगा। तुला लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल का दिन आपके लिए सुख शांति वाला होगा। साझेदारी में किए गए कार्य व्यवसाय से लाभ मिलेगा। आय के नए साधन भी प्राप्त होंगे। जीवन साथी के साथ लंबी दूरी की यात्रा हो सकती है। अध्यात्म के प्रति रुचि जो होगी आपकी बढ़ेगी। प्रेम जीवन जो रहेगा सामान्य रहेगा। शिक्षा को लेकर गंभीर आप जरूर रहेंगे। आर्थिक स्थिति जो रहेगी वो सामान्य बनी रहेगी और कुल मिलाकर कहा जाए तो कल का दिन आपके लिए 79 प्रतिशत तक अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक आठ और शुभ रंग सफेद बनेगा। उपाय के लिए मंदिर में खीर और कपूर का अगर आप दान करते हैं, दिन आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। वृश्चिक लगन की बात करते हैं। कल का दिन आत्मविश्वास से भरा रहेगा। माता पिता और परिवार के साथ अच्छे पल भी आप व्यतीत कर पाइएगा। कार्य व्यवसाय को आगे बढ़ाने के बारे में सोचेंगे। आर्थिक रूप से थोड़ी समस्याओं का सामना भी हालांकि करना पड़ सकता है। पैसों के ट्रांजैक्शन से बचने की आवश्यकता भी है और जीवन साथी को लेकर थोड़ा चिंतित भी हो सकते हैं। भाई बहनों के साथ रिश्ते हालांकि अच्छे रहेंगे। शिक्षा के क्षेत्र में किसी अनुभवी व्यक्ति का सहयोग भी कल आपको मिलेगा। कुल मिलाकर बहत्तर प्रतिशत तक का समय अच्छा है। कल का शुभ अंक सात और शुभ रंग स्लेटी बन रहा है। उपाय के लिए गौरी गणेश की अगर आप आराधना करते हैं, दिन अच्छा बीतेगा। धनु लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल का दिन आपको सकारात्मक परिणाम देने वाला रहेगा। कार्य व्यवसाय को लेकर किसी बात, कार्य व्यवसाय को लेकर थोड़ा चिंतित भी हो सकते हैं। व्यर्थ के खर्च को करने से बचना चाहिए, अन्यथा कर्ज लेने की स्थिति भी बन सकती है। स्वास्थ्य स्वास्थ्य को लेकर चिंतित हो सकते हैं कल के दिन। कल कोई नया बिजनेस शुरू करने का विचार मन में आ सकता है और जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर अनबन भी हो सकती है।
परीक्षा के क्षेत्र में परिश्रम के बाद ही विद्यार्थी वर्गों को अच्छे परिणाम मिलेंगे, इसलिए मेहनत जरूर कीजिएगा। कुल मिलाकर कल का दिन 77% तक अच्छा रहेगा। शुभ अंक एक और शुभ रंग केसरिया बन रहा है। उपाय के लिए शिव स्रोत का अगर आप पाठ करते हैं तो दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। मकर लगन की बात करते हैं। देखिए, कल का दिन आपका अच्छा स्वास्थ्य रहेगा, ये सबसे पॉजिटिव बात है। परिवार में कोई सदस्य बीमार पड़ सकते हैं और कार्य व्यवसाय में नई उपलब्धियां भी आप हासिल कर पाइएगा। जीवन साथी का आपको सहयोग मिलेगा। पैसों के ट्रांजैक्शंस में बहुत सावधानी रखना चाहिए और लंबे समय से रुके हुए कार्य हालांकि कल के दिन पूरे होंगे। उच्च शिक्षा की प्राप्ति के लिए माता-पिता का सहयोग भी आपको मिलेगा। 73% तक का समय आपके लिए अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक चार और शुभ रंग नीला बन रहा है। उपाय के लिए शनिदेव को काला तिल अर्पित कीजिए, कल का दिन अच्छा बीतेगा। कुंभ लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल के दिन आध्यात्मिक क्षेत्रों में रुचि बढ़ेगी। किसी भी प्रकार का निवेश करने के लिए कल का दिन उत्तम रहेगा। पारिवारिक रिश्ते जो रहेंगे वो पहले से मजबूत होंगे। जोखिमपूर्ण कार्यों को करने से आपको बचना चाहिए। जीवन साथी के साथ रिश्तों को मजबूत करने का ही आप प्रयास कल के दिन करेंगे। लव रोमांस में किसी बात को लेकर अनबन हो सकती है। कार्य व्यवसाय में भी कुछ चुनौतियों का सामना कल करना पड़ सकता है। शिक्षा को लेकर किए गए प्रयास सफल होंगे। कुल मिलाकर कहा जाए कल का दिन 79% तक अच्छा है। शुभ अंक नौ, शुभ रंग पीला बन रहा है। उपाय के लिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय नामक द्वादशाक्षर मंत्र का आपको जाप करना चाहिए। अंतिम लग्न की बात करते हैं, मीन लग्न। देखिए, पारिवारिक रिश्तों में सामंजस्य जो है वो बढ़ता हुआ दिखाई देगा। स्वास्थ्य से संबंधित छोटी मोटी समस्याएं जो है लगी रह सकती है। आर्थिक रूप से हालांकि आप मजबूत रहेंगे और शिक्षा में किसी अनुभवी व्यक्तियों का सहयोग भी आपको मिलेगा। भाई बहनों के साथ चल रहे मनमुटाव दूर होंगे। जीवन साथी का आपका, जीवन साथी आपके साथ हर परिस्थिति में कल साथ देंगे। पैतृक संपत्ति से लाभ भी प्राप्त होगा। कुल मिलाकर 77% तक का दिन अच्छा रहेगा। कल का शुभ अंक पाँच और शुभ रंग गुलाबी बन रहा है। उपाय के लिए गुरु का जो बीज मंत्र होता है उसको अगर आप जाप करते हैं तो दिन अच्छा रहेगा। तो ये था पूरा mesh se lekar meen लग्न वाले जातकों का कल 16 दिसंबर 2023 कैसा बीतेगा। अभी के लिए इतना ही। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर kmsinha। ओम नमः शिवाय।